तो दोस्तों कक्षा पांचवी और आठवीं बोर्ड फॉर्म 2024 का Final data lock Kaise kare, इसकी पूरी प्रोसेस इस वीडियो में आपको दिखाने वाला हूं। और इसके साथ साथ डेटा लॉक करने से पहले और लॉक करने के बाद आपको किन किन बातों को ध्यान में रखना है और आपको क्या क्या सावधानियां रखनी है वो बातें भी आपको बताऊंगा। इसलिए वीडियो है थोड़ी लंबी जरूर बढ़ने वाली है, लेकिन सभी स्कूल साथियों के लिए वीडियो बहुत ही खास होने वाली है। नमस्कार साथियों, मैं हूं आपका अपना साथी RAJ GURU JI। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दो छोटी छोटी जानकारी आपके साथ जरूर शेयर करना चाहूंगा। देखिए पहली बात तो ये, काफी सारे स्कूल साथियों की लगातार मेरे सामने शिकायत आ रही है कि हम दोनों ही कक्षाओं के बोर्ड फॉर्म भरने में असमर्थ हैं, क्योंकि वो अपनी स्कूल की जो आईडी है, पीएसपी कोड है, उससे वो लॉगिन नहीं कर पा रहे हैं। हालांकि आईडी है वो एकदम सही है, एक्टिव भी है। इसके अलावा कुछ की शिकायत ये है कि यहाँ पे हमारे सभी स्टूडेंट का डेटा ही शो नहीं हो रहा। मेन जो पोर्टल है अपना psp portal या shala darpan पोर्टल, वहां पे स्टूडेंट की संख्या ज्यादा नजर आ रही है, लेकिन जो shala darpan पोर्टल जहां से हम कक्षा पांच और आठ के बोर्ड फॉर्म भरे वहां पे स्टूडेंट की संख्या कम यहाँ पे नजर आ रही। तो ये कई तरह की जो समस्याएं हैं पोर्टल पर आ रही। तो आपको यहाँ पे बताना चाहूंगा ये तकनीकी समस्या। अब जिन जिन साथियों ने जो जो तकनीकी समस्या मेरे सामने भेजी है उन सभी समस्याओं को है संबंधित डिपार्टमेंट के द्वारा एक बार फिर से आज पुनः उनको अवगत करवा दिया गया है और जल्द से जल्द इन समस्याओं का समाधान वो कर लिया जाएगा। अब कुछ स्कूल साथी ये कह सकते हैं कि लास्ट डेट तो नजदीक आ रही है, समाधान कब तक होगा? तो नो टेंशन, इसके लिए भी हमने डेट बढ़ाने की रिक्वेस्ट उनसे की है। वैसे तो रिक्वेस्ट 20 फरवरी तक हमने की है, अब देखते हैं कि 20 फरवरी तक बढ़ती है नहीं बढ़ती वो तो अलग बात है, लेकिन ये बात सच है कि डेट है वो 100% है वो बढ़ जाएगी, भले ही 10 दिन की बढ़ो, हमने तो 20 दिन का उनसे है ये रिक्वेस्ट की है। खैर देखते हैं, लेकिन डेट को लेके आपको टेंशन नहीं लेना। अब यहां पे स्कूल साथियों को मैं कहना चाहूंगा, देखिए यदि आपको लॉगिन को लेके समस्या आ रही है तो इसके लिए संबंधित डिपार्टमेंट को आपको भी है वो मेल करना पड़ेगा। इसके लिए हमने एक फॉर्मेट तैयार किया है जो कि हमारी साइट है, डाउनलोड कर लेना, कक्षा पांच और आठ वाले मेनू में आपको मिल जाएगा। वो मेल आपको करना है और मेल करना है पंजीयक exam help at the rate Gmail dot com पे, ठीक है ना। तो आपकी समस्या का समाधान तुरंत हो जाएगा। इसके अलावा यदि आपके सामने अन्य कोई समस्या है तो अपने स्कूल का जो लेटर है उस पर साधारण भाषा में आपको लिखना है, उनको मेल कर देना है, तो आपकी समस्या का समाधान हो जाएगा। क्योंकि ज्यादा से ज्यादा शिकायतें जाएंगे, मेल जाएंगे तो वो काम है वो जल्दी आ जाएगा, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे देखिए दूसरी जानकारी ये है, मेरे सामने लगातार अभिभावकों की ये शिकायत आ रही है कि हमारे जो स्कूल साथी हैं दोनों ही कक्षाओं के स्टूडेंट के बोर्ड फॉर्म भरने की फीस है वो ले रहे हैं। तो आपको यहाँ पे बताना चाहूंगा ये सरासर गलत है। हालांकि देखिए कक्षा आठवीं के लिए यहाँ पे विभाग के द्वारा कोई भी बोर्ड फीस नहीं रखी गई है। कक्षा पांचवी के लिए प्रति स्टूडेंट पचास रुपए की फीस रखी गई और ये फीस है आप अभिभावक से नहीं ले सकते। ये जो फीस है स्कूल साथी है वो अपनी जेब से ही देंगे। अब कुछ साथी ये कह सकते हैं कि हम फीस कहां से लेके आए, हमारे तो सारा जो काम है वो जो अभिभावक है उनसे ही चलता है या स्टूडेंट की जो फीस है उनसे ही चलता है, ये बात आपकी सही है, लेकिन जो विभाग के जो रूल हैं उनको आपको फॉलो करना पड़ेगा। इसके बारे में हम वीडियो के लास्ट में वो बात करेंगे। तो भैया देखिए, यदि लगातार इस प्रकार की मेरे सामने शिकायतें आएंगी तो भैया इसके लिए भी हम कुछ अलग तरीके से हैं डिपार्टमेंट को वो सूचित करेंगे। तो सभी स्कूल साथियों से हाथ जोड़ के निवेदन है, देखिए कॉम्प्रोमाइज आप कर सकते हैं, आप नाजायज पैसे ले रहे हो, कोई 500 ले रहा है, कोई 1000 ले रहा है, कोई 2500 रुपए ले रहा है, ये सरासर गलत है। कॉम्प्रोमाइज आप कर सकते हो बोर्ड फॉर्म के नाम पे। अगर आप कक्षा आठवीं के 50 रुपए भी लेते हो तो भी भैया ज्यादा ही है, वो भी डायरेक्ट आपके जेब में जाते हैं। पांचवी का वैसे अगर आप 100 रुपया रखते हो तो यहाँ पे 50 रुपए की तो आपको बचत होती है। अब एक साथ ही आप करोड़पति बनना चाहोगे तो भैया समस्या तो आपके सामने आने वाली है। तो यहाँ पे देखिए, इस बात को आपको खास तौर पर ध्यान रखना है। देखिए RAJ GURU JI है वो सभी साथियों को समान रूप से लेके चलता है। तो यदि लगातार स्कूल साथियों की शिकायत आएंगी तो उनके खिलाफ भी कुछ वगैरह वगैरह करना पड़ सकता है। इशारे से आप समझ गए, मैं ऐसा नहीं चाहता कि ऐसा हो। तो स्कूल साथी नाराज भी हो सकते हैं, तो नाराज होने की यहाँ पे बात नहीं है, जो सही है वो सही है, ठीक है। आशा रखता हूं अब आप समझोगे। चलिए मेन मुद्दे पे आते हैं। अब यहाँ पे लगातार स्कूल साथियों की ये भी शिकायत आ रही थी कि सर हम दोनों ही कक्षाओं का जो बोर्ड फॉर्म है स्टूडेंट का डेटा फाइनल कैसे लॉक करें। हालांकि लॉक करने का तो ऑप्शन है वो एक्टिव नहीं हुआ है। तो भैया मैं आपको बताना चाहूंगा, लॉक करने का डेटा है काफी दिन पहले एक्टिव हो चुका है। मेरे पास भी स्कूल साथी लगातार बोल रहे हैं कि सर कैसे लॉक करें, तो उनको हर बार मैं ये कहता हूं वेट करो वेट करो, क्योंकि वीडियो में बना के आपको जानकारी दूंगा। हर व्यक्ति को तो अब सारी इंफॉर्मेशन एक साथ तो मैं नहीं दे सकता ना पर्सनली। तो यहां पे देखिए, जहां से आप लॉक करने की सोच रहे हैं ना, वहां पे ये ऑप्शन है वो अवेलेबल नहीं। तो कहां पे अवेलेबल है, तो इसके लिए सीधा मैं आपको अपने कंप्यूटर की स्क्रीन पर वो लेकर चलता हूं।
तो दोस्तों सबसे पहले तो आपको shala darpan पोर्टल की कक्षा पांच और आठवीं बोर्ड फॉर्म भरने की ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाना है, जिसके बारे में आप सब अच्छी तरह से जानते हैं। यहाँ पर आने के बाद आपको अपने स्कूल की आईडी पासवर्ड डालना है और लॉगिन पे क्लिक कर लेना है। तो आप इस तरह से अपने स्कूल की आईडी में लॉगिन हो जाते हो। अब यहाँ पे लॉगिन करने में कई स्कूल साथियों को भी समस्या आ सकती है, उनको डायरेक्ट लिंक नहीं मिलता है कि कहां से अपन इसमें लॉगिन करें। तो या तो आप डायरेक्टली गूगल पे जाके shala darpan लिख सकते हो, या फिर आप हमारी वेबसाइट पर भी विजिट कर सकते हो। हमारे साइट का नाम है RAJ GURU JI डॉट कॉम, क्योंकि आपकी सुविधा के लिए हमारी साइट पे इसका डायरेक्ट लिंक दिया गया है। जब आप हमारी साइट पे आओगे तो यहाँ पे मेनू बार में आपको स्कूल कॉलेज का मेनू मिलेगा, लास्ट में आपको यहाँ पे कक्षा पांच या आठ का लिंक मिलेगा। इस तरह से पेज है वो ओपन हो जाएगा और यहाँ पे देखिए आपको डायरेक्ट लॉगिन का ऑप्शन मिल जाता है, क्लिक कीजिएगा तो डायरेक्ट आप लॉगिन पेज पे आ जाओगे, अपनी डिटेल डालिएगा, लॉगिन कर लीजिएगा। इस तरह से डैशबोर्ड है वो ओपन हो जाएगा। अब हमारे स्कूल साथी क्या करते हैं, दोनों ही कक्षाओं के आवेदन फॉर्म भरने के लिए यहाँ पे एग्जाम एक्टिविटी इस पर क्लिक करते हैं और ये जो आवेदन पत्र है इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं। जैसे आप इस पे क्लिक करते हो तो यहाँ पे देखिए आपको सेशन है वो सिलेक्ट करना होता है। यहाँ पे जो भी क्लास के फॉर्म भरना चाहते हो उसको सिलेक्ट करना पड़ता है, गो वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना होता है। अब जैसे आप इस पे क्लिक करते हो तो यहाँ पे सभी स्टूडेंट की डिटेल है वो दिखाई देती है। यहीं से आप दोनों ही कक्षाओं के जो आवेदन फॉर्म है वो भरना शुरू करते हैं। जैसे यहाँ पे देखिए अप्लाई का ऑप्शन आपको नजर आ रखा है। अब यहाँ पे देखिए जिन साथियों को फॉर्म भरने के बारे में जानकारी नहीं है तो इसके लिए हमारी अलग से वीडियो है, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाके वो देख लीजिएगा।
जब यहाँ पे देखिए किसी स्कूल साथी के द्वारा अपने स्कूल के सभी स्टूडेंट के आवेदन फॉर्म भर दिए जाते हैं, फिर यहाँ पे देखिए डेटा लॉक करना पड़ता है और जो भी स्टूडेंट की जो समेकित सूची है उसको हमें प्रिंट करना पड़ता है। और इसके लिए देखिए लास्ट में आपको ऑप्शन देखने को मिल रहा है, लेकिन यहाँ पर तो आपको नहीं मिल रहा है क्योंकि बहुत सारे स्कूल साथियों की ये शिकायत मुझे मिल रही थी कि यहाँ पे कोई भी लॉक का ऑप्शन नहीं आ रखा है, ना ही समेकित सूची का ऑप्शन यहाँ पे आ रखा है। तो दोस्तों वो डायरेक्ट ऑप्शन आपको यहाँ पे इस वाले ऑप्शन में नहीं मिलेगा, फिर कहाँ मिलेगा? तो इसके लिए यहाँ पे देखिए आपकी ये जो एग्जाम एक्टिविटी है इस पर आपको यहाँ पे क्लिक करना है और फिर से यहाँ पे देखिए जो आवेदन स्थिति वाला ऑप्शन है इस पर आपको यहाँ पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे सेशन को आपको सिलेक्ट करना है, आपकी जो क्लास है वो देखने को आपको यहाँ पे मिल जाती है, सिलेक्ट कीजिएगा और गो वाले ऑप्शन पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है। तो फिर से यहाँ पे सभी स्टूडेंट के आपने जो आवेदन फॉर्म भर दिए उन सभी की डिटेल आपको दिखाई देगी और प्रत्येक स्टूडेंट के आगे आपको यहाँ पे व्यू का ऑप्शन वो देखने को मिलेगा, ठीक है। और जब आप इस पे क्लिक करते हो तो यहाँ पे स्टूडेंट की जो भी इंफॉर्मेशन है, यानी आपने जो आवेदन फॉर्म भरा वो कुछ इस तरह से आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है, सारी डिटेल आपको यहाँ पे वो मिल जाएगी। प्रिंट करना चाहते हो तो यहाँ से आप प्रिंट भी है वो कर सकते हो, ठीक है। और इसके बाद सबसे लास्ट में आपको यहाँ पे आना है, देखिए सबसे लास्ट में आपको यहाँ पे मिल जाता है विद्यार्थी आवेदन सूची लॉक करें, मिल गया ना। और यहाँ पे देखिए कक्षावार समेकित विद्यार्थी आवेदन सूची प्रिंट करें, तो पहले मैं आपको ये प्रिंट करके वो दिखा देता हूं। इस पर आपको यहाँ पे क्लिक करना है। इसके बाद इस तरह से समेकित सूची है आपको यहाँ पे दिखाई देगी। देखिए समेकित सूची के अंदर स्टूडेंट की इंफॉर्मेशन होती है, जो जो डिटेल आपने यहाँ पे भरी है, और लास्ट में यहाँ पे श्रेणीवार भी डिटेल आपको दिखाई देती है कि यहाँ पे देखिए जनरल है, S C, S T, OBC है, कौन सी कैटेगरी में कितने यहाँ पे आवेदन फॉर्म है वो भरे गए हैं। तो ये जो टोटल स्टूडेंट की इंफॉर्मेशन होती है इसी को हम समेकित सूची है वो बोलते हैं, ठीक है। इसको यहाँ से अगर प्रिंट करना चाहते हो तो प्रिंट वाला ऑप्शन है, क्लिक कीजिएगा, प्रिंट कर लीजिएगा, ठीक है। फिर आपको यहाँ पे क्लोज करना है। अब यहाँ पे यदि आपने सभी स्टूडेंट के फॉर्म भर दिए हैं तो लास्ट में आपको यहाँ पे विद्यार्थी आवेदन सूची लॉक करे, इस पर आपको यहाँ पे क्लिक करना पड़ता है। अब जैसे आप इस पे क्लिक करोगे तो क्लिक करने के बाद एक बार फिर से है यहाँ पे आपसे कंफर्मेशन मांगेगा और इस तरह से नोटिफिकेशन आपको यहाँ पे दिखाई देगा। अब यहाँ पे इसका मतलब ये है कि एक बार आप स्टूडेंट का डेटा है वो फाइनल सबमिट कर देते हो या लॉक कर देते हो तो उसके बाद आप ना तो किसी स्टूडेंट का आवेदन फॉर्म भर पाओगे और ना ही किसी स्टूडेंट की इंफॉर्मेशन में यदि आपको अपडेट करना है तो अपडेट कर पाओगे। तो ऐसे में मैं आपको यहाँ पे कहना चाहूंगा, जब भी आप फाइनल डेटा लॉक करो तो डेटा लॉक करने से पहले स्टूडेंट की है इंफॉर्मेशन आप जरूर चेक कर लीजिएगा। एक बार मैं इसको यहाँ पे कैंसिल कर रहा हूं, मुझे लॉक नहीं करना है क्योंकि किसी साथी की ये आईडी है तो मैं लॉक यहाँ पे नहीं करूंगा। तो यहाँ पे देखिए बहुत सारे स्कूल साथियों की मेरे सामने यहाँ समस्या आती रहती है कि सर यहाँ पे है ये इंफॉर्मेशन गलत हो गई, स्टूडेंट का नाम गलत हो गया। अरे भैया आप पहले इसको है वेरीफाई कर लो ना, बाद में आपकी समस्या ही नहीं आएगी। तो यहाँ पे सभी स्टूडेंट के नाम आपको दिखाई दे रहे हैं, यहाँ पे जो नाम है उसकी डीओबी है, उसकी कैटेगरी आपको जो दिखाई दे रही है उसी के अनुसार है यहाँ पे आपका फॉर्म है वो भर गया है। फाइनल जो अपनी मार्कशीट आएगी, मार्कशीट के अंदर यही डिटेल आने वाली है। तो यहाँ से एक बार आप कंफर्म कर लीजिएगा।
अगर यहाँ पे 100% स्टूडेंट का डेटा सही है तो ही आपको यहाँ पे फाइनल है डेटा लॉक करना है, अन्यथा आपको लॉक नहीं करना है। और लॉक करने को लेकर आप इतनी जल्दबाजी मत किया करो, क्योंकि जल्दबाजी में आपसे गलती हो जाती है और फिर यहाँ पे RAJ GURU JI के पास मेल करते रहते हैं कि सर समस्या का समाधान करवाओ, समस्या का समाधान करवाओ। खैर कोई बात नहीं, आपकी मदद तो मैं करता ही रहता हूँ, लेकिन ये छोटी छोटी गलतियां आप मत किया करो हर साल, ठीक है ना। बस यहीं से आपको डेटा वो लॉक करना है और डेटा लॉक करने के बाद यहाँ पे फाइनल फॉर्म प्रिंट का ऑप्शन आपके सामने आ जाता है।
तो दोस्तों इस प्रकार से तो हम दोनों ही कक्षाओं के स्टूडेंट या बोर्ड फॉर्म का फाइनल डेटा लॉक कर सकते हैं, शायद आप समझ गए। अब यहाँ पे लॉक करने से पहले जो भी खास जानकारी थी मैंने पहले आपको है साथ साथ में वो बता दी, उनको आपको खास तौर पे ध्यान रखना है। अब यहाँ पे बात करते हैं कि जब आपकी तरफ से फाइनल डेटा लॉक कर दिया जाता है तो उसके बाद आपको क्या-क्या सावधानी रखनी है। दोस्तों यहाँ पे पहली बात तो है कि यहाँ पे जो भी स्टूडेंट के बोर्ड फॉर्म भरे हुए, ठीक है, एक आपकी जो समय की सूची है उनको आपको एक तो सॉफ्ट कॉपी में रखना है, एक आपको हार्ड कॉपी में रखना है। सॉफ्ट कॉपी बोले तो आपके कंप्यूटर के अंदर पीडीएफ फाइल आपको सेव रखना है, गूगल ड्राइव पर भी आप भविष्य के लिए सेव कर सकते हो। और हार्ड कॉपी के अंदर आपको यहाँ पे प्रिंट आउट लेना है, तो प्रिंट आउट भी आपको दो कॉपियों में लेना है। एक कॉपी है आपको अपने स्कूल रिकॉर्ड में रखनी है, दूसरी कॉपी है संबंधित नोडल केंद्र में आपको समय रहते हुए जमा करवानी, ठीक है। हर बार मेरे सामने शिकायतें आती हैं कि सर हमने एक ही कॉपी प्रिंट आउट की थी, वो तो नोडल में जमा करवा दी, अब हमें बोर्ड फॉर्म की आवश्यकता पड़ गई, कहां से प्रिंट करें। तो समाधान तो मैं हर साल आपको बताता हूं, लेकिन कोई सुने तो सही। तो समाधान तो ये है कि पीडीएफ फाइल को सेव रखिएगा, क्योंकि बाद में है पोर्टल से डेटा हटा दिया जाता है, तो आपके सामने समस्या नहीं है, तो एक सॉफ्ट कॉपी है अपने रिकॉर्ड में जरूर है वो रखिएगा, ठीक है। अब यहां पे देखिए कक्षा आठवीं के जो स्टूडेंट हैं उनके तो कोई बोर्ड फॉर्म नहीं है, तो उनके तो फॉर्म और समय की सूची आपको डायरेक्ट जमा करवाना है। कक्षा पांचवी वाले स्टूडेंट है, प्रति स्टूडेंट पचास रुपए के हिसाब से आपको एक डीडी बनानी पड़ेगी, और डीडी है संबंधित आपकी जिले की डाइट के नाम से आपको बनाना है। नाम आपको दिशा निर्देश में मिल जाएगा, वो नाम आप लिख लीजिएगा। जितने स्टूडेंट हैं उनको पचास से गुना कर दीजिएगा, टोटल अमाउंट की आपको डीडी वो बनानी है। अब कुछ साथी यहां पे देखिए, सबसे इंपॉर्टेंट जानकारी आपको बता रहा हूं, कुछ स्कूल साथी हैं वो संगठन के चक्कर में आके इस तरह की वो डीडी नहीं बनाते और डीडी नहीं जमा कराते। लेकिन आपको मैं यहां पे बताना चाहूंगा, यदि आप नियमों का उल्लंघन करोगे तो आपके सामने है भविष्य में बड़ी समस्या आने वाली। हर साल हमारे जो स्कूल, जो प्राइवेट स्कूल के संगठन साथी हैं वो आपको ये बोलते हैं नहीं नहीं ये प्राइवेट स्कूलों को पचास रुपए क्यों लागू किए गए हैं, गवर्नमेंट स्कूल को तो है ही नहीं। तो ऐसे में स्कूल साथी हैं वो पैसे नहीं जमा करवाते हैं और समस्या उनके सामने कब आती है, जब यहां आप डाइट से हैं या नोडल केंद्र से है, बच्चों के मार्कशीट लेने जाओगे ना तब आपको ये मार्कशीट है वो नहीं दी जाएंगे, क्योंकि उनका डेटा उनके पास है वो एक्टिव नहीं रहता है। तो यहां पे देखिए बोर्ड फॉर्म भी आप भर सकते हैं, जमा भी आप करवा सकते हैं, बच्चा एग्जाम भी दे सकता है, यहां तक तो ठीक है, लेकिन समस्या बाद में आएगी मार्कशीट के समय। और ये हर साल होता है। जिन साथियों ने पिछले साल इन संगठन के चक्कर में फीस नहीं जमा करवाई और बाद में ये समस्या है ना, फिर घरड़ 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 डिड्डी बना के उनको जमा करवाई। अरे जो काम आप बाद में कर रहे हो वो पहले ही कर दो ना, आपको भी समस्या नहीं है और विभाग का भी समय रहते वो काम आसानी से बन जाए। तो ऐसे में भैया देखिए संगठन के चक्कर में मत पड़ा करो है। RAJ GURU JI आपको ऑफिशियल जानकारी देता है, इंटरनल जानकारी आपको देता है। फॉलो करो तो आपकी अच्छी बात है, नहीं करो तो उससे भी अच्छी बात है। लेकिन इस प्रकार की जब ये समस्याएं आएंगी उस समय RAJ GURU JI आपकी कोई भी मदद है वो नहीं करेगा। आशा रखता हूं ये बात भी आप है आसानी से वो समझ गए। बस इन कुछ बातों को आपको खास तौर पे ध्यान रखना। लेकिन एक और खास बात है, यहां पे देखिए नोडल केंद्र पर आपको ये फॉर्म कब जमा करवाने। तो दोस्तों वैसे तो देखिए जो लास्ट डेट रहती है उस लास्ट डेट तक आपको जमा करवाना पड़ता है, लेकिन यहां पे देखिए लगातार है वो डेट बढ़ेगी, एक बार नहीं कई बार ये डेट बढ़ने वाली है। तो एक बार आप अपना जो भी आपके नोडल के अंदर लगता है तो संबंधित जो भी परीक्षा प्रभारी है उनसे आप व्यक्तिगत या फोन कॉल के द्वारा संपर्क कर लीजिएगा, क्या हम कक्षाओं के बोर्ड फॉर्म जमा करवा दें क्या अभी? अगर वो अनुमति देते हैं तो वो आप चले जाओ, वो कहते हैं कि आप कुछ दिन के लिए रुक जाओ तो आप रुक जाओ, क्योंकि यहां पे देखिए सभी स्कूल साथी एक साथ तो फॉर्म भरते नहीं। अब एक दिन कोई जाएगा, दूसरे दिन कोई जाएगा, तो ऐसे में नोडल के अंदर को भी समस्या आती है, आपको भी समस्या आती है, समय भी वो फालतू में खराब होता है। तो नोडल केंद्र वाले ये चाहते हैं कि सभी जो आवेदन फॉर्म वो एक साथ आ जाए, एक साथ में सारा झंझट वो खत्म हो जाए। तो आप अपने वे में है उनसे संपर्क कीजिएगा, आवश्यकता के अनुसार वो जमा करवा दीजिएगा। अब जैसे जैसे कोई अपडेट आते रहेंगे तो आने वाली वीडियो के अंदर आपको मैं जानकारी वो देता रहूंगा। अगर वीडियो जानकारी आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ वो जरूर शेयर कीजिएगा। अगर दोनों ही कक्षाओं के बोर्ड फॉर्म को लेकर आपके सामने और कोई समस्या आ रही है या फिर आपका कोई सवाल है तो आप कमेंट के जरिए पूछ सकते हैं, या फिर इंस्टाग्राम पर भी है, आपस में बातें चीतें हैं वो अपन है वो कर सकते हैं। मिलते हैं फ्रेंड्स अगली एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।